हेलो गाइश नीट शुत लाकीत इमें आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, आज मैं बना रहे हूं सूजी के गोलगपे पानी-पूरी हमारे यह यह फुल्की कहते हैं तो यह सूजी लिया है मैंनी, आटा लिया है, नमक लिया है मैं तेल लिया है तो चलिए चल कर बनाते हैं हम सूजी के गोल गप्पे और साथ में मैं पानी भी बनाऊंगी और फुलिकी भी में भरके बनाऊंगी देखिए मैंने एक बाउल ले लिया है मैं थाइसो ग्राम इसमें सूजी ले लूँगी कि नमाख हम ले रहेंगे हाप टीस्पूं मैंने दो जम्माज आटा लिया है गेहूं को कि अब इसमें गरम पानी खौलता हुआ गरम पानी हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा इस एक डोग बना लेंगे हम पुलगी का तुद्धे की 20 मिनिट हो गया है अब इसकी हम लोई बना करके पेड़े इस तरह से बेल लेंगे हम अब बेल लिए है रोटी की तरह बहुत पतली ना बहुत मोटी बेल ना हो और मैंने ये डिब भी ली है इससे में कट कर लूँगी फुल्कियों को इस तरह से मैं सारी फुल्की को कट कर लूँगी अब इसको मैं थोड़ा थोड़ा सा बेल लूँगी ताकि एक सा एक सी फुल्की बने इस तरह से अपने फुल्की बना लूँगी तेल हमारा गरम हो गया है वो अपने हम फुल्कियों को सेंक लेंगे इस तरह से आप अपने फुल्कियों को सेंक लेंगे इस तरह से नहां पुल्कियों को सेक्नी इस तरह से हमारे साथी फुल्कियों को सेक्नी से सबुल्कियों कुछ गया है अब इस नोटे कुछ नहीं हम फाई रखेंगे गोल पप्पपे बहुत ही संसर बनी है अब देख सकते हैं चाहिए आप में इंवली को पानी बना नहीं टो मैंने एक गिलास पानी ले लिया है इसमें अब हम इमली के पाल्प डाल देंगे एक कटोरी मैंने लिया है हाप टीजपून हम काला नमक ले लेंगे मैगो पाउडर हम ले लेंगे हाप टीजपून यह टीजपून थीजपून यह टीजपून हम पानी पुरे पानी डाल देंगे हाप टीजपून चाट मसाला डाल देंगे पानी तयार हो गया है इस नहीं हम बूरी डाल देंगे इंदी करानी हमारे तयार हो गया है तो यह थालाई में लेवायार पाूडर यह में ले लूँ दो चम्मच जाट मसाला ले लेंगे हमें एक चम्मच धनिया की चट्मी बनाई है यह हम इसमें डाल देंगी धनिया मिर्ची लहसुन की यह चार चम्मच ले लेंगे हमें को मचे दर से मिक्स कर लेंगे हमारे धनिया वाला पानी बन गें इसमें बूली डाल देंगे अब एक चम्मच हम ली खटाई डाल देंगे इससे बहुत अच्छा है स्वागा जाएगे तो लीजिए हमारी एक खटाई बन गए धनिया जी देखे हमने प्लेट में अपनी फुलकी ले लिए पानी पुरी को विदेखे मैं आपको बता रही हूँ यह कितनी अच्छी बनी ही क्रस हो रही है यह यह कितनी अच्छी बनी है हमारी फुलकी इतनी सौप्ट इतनी पढ़िया बनी है अब इसमें हम मटर मैंने नमक और हल्दी मिला करके और चार सीटी मैंने लगा करके इस तरह से मैं रगड़ा बना ली हूं मटर्ट इसमें वालू डाल देंगे इसमें अब बाले आलू रगडा मैंने देखे पूरे में डाल दी हूं भार दी हूं तो आलू लगा लगाने है प्याज लगाने ही और परसे काला नहीं डाल देंगी पाइट नमाग भी मुपर से थोड़ा से चड़ा दें और दही डाल देंगी दहीं की चटनी डाल देंगी ही तोनी दश्री फोई देंगी तोनी इंडी खटयाएं प्याद के रहा है यद्यगा है यह थे फिर से थोड़ा थोई प्याज से राड़ा ही तो देल नहीं दाल देंगे इस तरह फुलकी बनाएगा बहुत ही मस्त फुलकी बनती है तो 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 यालू पर सब्सक्राइब डाल देंगे हैं हमारे इसी तरह फुलकी बना कर देते हैं चाट वाले भीया कि लागडाउन लगा है आप घर पर बनाएगे अपने बच्चों को खिराएं आप खाएं मजे की लिए कि एक बार और हम इंदी की चटनी खटाई डाल देंगे कि अब उपर से हम सेव डाल देंगे कि लिए फुलकी चाट भी बन गए है अब जाट अब पर से हम डाल देंगे अब रची डाल देंगे उपसे तो लेगे लिए बन गए हमारी फुलकी चाट अब पर से आनार थोड़े से गारनिस कर देंगे हमारी फुलकी में चार चांद लग जाएंगे अब देखे मैंने दो इसमोल गिलास ले लिए हैं अब इसमें हम इंब्ली का पानी ले लेंगे एक गिलास में अब इसमें हम धनिया का पानी ले रहे हैं अब इसमें हम धनिया का पानी ले रहे हैं लीजी गाइस बनके तयार है हमारे सूजी के गोल गपे पानी भी में ने बनाए है इसके साथ अब फुलकी भी मैंने बनाई है आई होप यह आप सब को बहुत पसंद रहे हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक हैं सबस्क्राइब करें ताकि मैं आप लिए अच्छा सी रस्पी ले के आती रहूं तो मैं मिलती हूं आप नेक्स वीडियो में थैंक्यू थैंक्स पर वाचिंग